तो दोस्तों, अब बॉर्डर इलाकों में tunnels के जरिए किस तरह से दुश्मनों को एक काफ़ी बेहतरीन चकमा सबक सिखाया जा सकता है, इसका विकल्प भारत ने फाइनली काफ़ी अच्छे अंदाज में खोज लिया है। दरअसल अब यहाँ पर Border States में ऐसे ऐसी मल्टीपर्पज tunnels बिल्ड की जाएंगी जिसमें न केवल ही हम गाड़ियां चला सकते, लेकिन यहाँ पर स्टोर किए जाएंगे land based short range tactical missiles. जी हाँ, आपने बिल्कुल ठीक सुना। और ये डेवलपमेंट तब निकल कर आ रही है जब इंडियन रॉकेट फोर्स ये अब काफी तेजी से काम कर रहा है और ये पूरा बेसिकली शेप लेता जा रहा है। रिपोर्ट निकल कर आ रही है कि भारतीय आर्म फोर्सेस अब जल्द ही Pralay short range tactical ballistic missiles को एक्वायर कर सकती है और इसकी रेंज 150 टू 500 किलोमीटर की है। आसानी से जो भी चाइना के काफी concentrated line of actual control में जो इनके बेसेस है, फिर इनकी पोस्ट और काफ़ी सारी ऐसी चीज़ें, इन्हें सीधे सीधे टारगेट किया जा सकता है। मान लीजिए अगर कुछ प्रॉब्लम हो गया काफ़ी इंटेंस उस मामलों में। सो बेसिकली हम टिबेट के इलाकों के आसपास ये काफ़ी स्ट्रेटेजिक tunnels ऐसी बनाएंगे, ड्यूअल पर्पस वाली ऐसी सारी इंफ्रास्ट्रक्चर हम अभी कंस्ट्रक्ट करने वाले हैं और इन tunnels में बेसिकली हम मिसाइल्स भी स्टोर करेंगे फिर। और इसका सबसे बड़ा बेनिफिट ये है कि मान लीजिए अगर चाइना की तरफ से अटैक होता है, यहाँ पर काफ़ी तेज़ गति से डिप्लॉयमेंट किया जा सकता है और हमारी जो भी मिसाइल्स है क्योंकि टनल के अंदर है तो काफ़ी सेफ रहेंगी। हालांकि इस मामले में चाइना को भी बिल्कुल अंडर एस्टिमेट ना कीजिएगा, because हाल ही में यहाँ पर सैटेलाइट इमेजरी शोकेस हुई है और यहाँ पर आप देख सकते हो कि कैसे चाइना प्लेटू रीजन्स में अपने tunnels कंस्ट्रक्ट करने में लगा हुआ है to store missiles and ammunitions. In fact ये जो आप एक काफी मैसिव अंडरग्राउंड जैसा कुछ देख रहे हो, ये बेसिकली ये लोग फैसिलिटी कंस्ट्रक्ट कर रहे हैं नियर their airport, जो कि काफी इंपॉर्टेंट लॉजिस्टिक सेंटर है, एयरबेस है फॉर चाइना का इस रीजन में। इसके अलावा इस एयरबेस से ये दो किलोमीटर की रेलवे लाइन भी निकाल रहे हैं। वैसे चाइना इतना ज्यादा आगे आप पहुंच चुका है, इसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि इन्होंने first fully electric bullet train भी लॉन्च कर दी है भारत के काफी नजदीक बॉर्डर इलाकों पे। लेकिन अब जो ये ड्यूअल पर्पस Rocket Tunnels बना रहे हैं, इससे लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल में चाइना को करारा जवाब दिया जा सकता है, ऐसी तैयारी हम कर रहे हैं। वैसे इस ड्यूअल पर्पस टनल के बारे में आपकी क्या राय है, डेफिनेटली कमेंट्स में बताइएगा।